नहीं आता। मैं आज इस लाइव यूट्यूब पे भी लाइव जा रहा है और फेसबुक पे भी लाइव जा रहा है। पूरे हिंदुस्तान की नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री को कहना चाहता हूँ, पैसा जनरेशन में धीरे आता है और तेज आता है, बाइनरी में धीरे आता है और तेज आता है। ये फिलॉसफी गलत है। पैसा जैसा काम करते हो वैसा आता है। ना तो बाइनरी का कोई लेना देना है, ना कोई जनरेशन का लेना देना है, क्योंकि घोंसले में रहकर तो पक्षी को भी खाना नहीं मिलता, उसको भी वहाँ से फ्लाई करके जाना पड़ता है अपने भोजन के लिए। भगवान ने भोजन तो सबको दिया है, घोंसले में किसी के नहीं दिया। तो बाइनरी, किसी ने मुझे बोला हमारा तो चेक बड़ा कम आया, कितने का आया? बोला पांच सौ रुपए का चेक बड़ा कम आया। तो मैंने कहा जितना दिया उसी में से आया। तूने कितने का बिजनेस किया था? बोला पांच हजार का, तो आएगा तो उसी में से। अब वो उम्मीद क्या करता है कि मैं बिजनेस तो करूं पांच हजार का और चेक आया मेरा एक लाख का। तो ये थॉट प्रोसेस गलत है। आप जितना बिजनेस करेंगे चेक उसमें से ही आएगा। अब बिजनेस ज्यादा करेंगे तो चेक ज्यादा आएगा, बिजनेस कम करेंगे तो चेक कम आएगा। तो ये कहां से बात आ गई सामने की जनरेशन के अंदर पैसा कम आता है और जनरेशन के अंदर कम पैसा आता है। मैं एक मिनट के लिए मान इसलिए लेता हूं क्योंकि पहले जो कंपनी जनरेशन बिजनेस में थी, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जो पहले नेटवर्क मार्केटिंग थी, जनरेशन बिजनेस चलती थी, वहां पर था कि पांच साल के बाद तुम डायमंड बनोगे, है ना, तब तुम्हें दो लाख रुपए महीना आएगा। यहां तो जनरेशन प्लान है, वेस्टिज का जो खतरनाक बिजनेस मॉडल है, यहां पे तो चौथे पांचवें महीने के बाद उसको खुशबू आने लगती है कि दो लाख का चेक आने वाला है। जबरदस्त खुशबू आने लगती है, क्योंकि बिजनेस प्लान ही अलग है, मॉडल अलग है, और दीपक जी का, कन्वर जी का, गौतम बॉली जी का जो थॉट प्रोसेस है वो अलग है, और जो मैनेजमेंट हर महीने बिजनेस को बूस्ट करने के लिए कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ करती है। कहते हैं हरकत में बरकत है, ये हरकत करते रहते हैं, हर महीने बरकत होती रहती है हर महीने।